योगा रॉब फोट इटनेसे, आज मैं डियानन। इस्टेडियम में यहां पर बताऊंगा आपको योगा जोगिंग के बारे में, यो बाबाराम देव ने 12 चितियों का जो ब्यायम बताया है, उसके बारे में आपको बताऊंगा, योगा जोगिंग में सबसे पहले है, हस्त-पाग संचालन आपको रनिंग qoition में लेना है और पारों को पीछे इस तरीके से दौना है यह हस्त पाग संचालन में पूरा पे पीछे बशाथ हुगारत दून ख़ता है यहां तून हस्त संचालन, इस्तिति नमबर दो, अभी इस्तिति नमबर दो, अभी इस्तिति नमबर दो, जानू संचालन, इस्तिति नमबर दो, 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 इस्तिति नमबर दो एक दो अभी इसी में पर रुगे अर्द बैठ है इसकी नमबर चार अर्द बैठ है कि लिए हाद दोनों कमर पर और जैसे कोर्षी में वैटते हैं उसको काजन कहा है दिरे दरीवें इसे एक दो है एक दो यह है अर्द हम इसास की पोशिशन और्वन अबी आएंगे हम इस्तितिक नंमर बाता सी किłbyी यह बीड़ी मिशन एक, दो, एक, पूरा बैटिंगे इसमें, पूरा इस तरीके से, सीधा पैर सीधा इस तरकार से खड़े होते हैं, एक, दो, यह है जानू विकासक, जानू मतलब जान, जान को जो तागत वर होना जाए, अभी हम करेंगे स्थिति नमबर चार, पांच, जानू विकासक, स्थित एक पहरा आगे करेंगे है, और शीधा इस प्रकार से, एक, पूरा पिछे देखिएगे इक, इस प्रकार से, ठीक है, फिर दूसरी दरफ, विकासक का político, दो, टीन, चार, गांच इस प्रकार से चानू भिकासथ पूरा पिछे देंगे rzeczywiście की आप दो crime देखिए पार पुरा सिधा काूं और चेश्ट पीछे हथ हाथkt Арuck चानू विकासक के बाज नमबर 37, दोनों पैर को खोल देंगे और दोनों हाथ ऐसे हैं, सीधे, अभी शांस लेंगे और पिछी की तरफ हाथ भी पीछे मुढ जाएंगे, इस प्रकार से हाथ का पोशिशन इस प्रकार से आ जाएगा, जब आम पीछे जाएंगे तो हाथ का पो दो, एक, दो, यह है जानू विकासक, इस्तिति नमबर 7, अभी हम यहां से करेंगे तिरकॉन आसन, इस्तिति नमबर 8, तो तिरकॉन आसन पे सांस को लेते हुए उपर, थिर सांस को छोड़ते हुए पूरा बाएं, पूरा बाएं इस प्रकार से जाएं, पूरा बाएं तिर है अज़ा दूर एक आज से तेरे कोन आसन इस्थिती नंबर आट्प क्याट एक लुदा है प्एगल्गर हमोड टोन हगो शीदिश परोधिये था इस्थिती नंबर आठव हम करेंगे कोन आसन इस्थिती नंबर तो इस्तिती नमर 9 में क्या करेंगे है आपको का पेर एकाइब इस प्रकार से हाग को पूरा देखना से एक दो एक दो एक दो एक दो इस प्रकार से देखें इसको पुरा सब्सक्त भी कर से तहसे ऐसमे क्या है हात को देखना है और और ये इस वरकार से हात को उपर देख़ें हाट नोट अभी हम करेंगे स्काइब डास की लिए आपको क्या करना ही। पद हस्त आसन, पद हस्त आसन के लिए आपको दुरों पैर्फिट क्लोज करने हैं, हाथ को शांस को लेते हुए पूरे पीछे जाना है, हातों की पीछे होगी, करदन आपकी मोटी मसंच के भीच में होगा, तो इस फरकार से एक बार देखिए, एक बार हाथ को उपर ले देखो इस परकार से पूरा डाउन आये, इसको बहुते हैं ताद हस्त आसन, इस्ति की नमपर दस, उनक, दो, तीन, चार, पाँच, इस परकार से जाएं, और कोशिच करें, कि आपका जो फोरेड है, वो आपके टकने पे, यानि गुटने पे, गुटने पे टचो, ठीक है, तो इस परकार से लिजाएं, सास को जब नीचे आते हैं, तो फ्रंट बेंडिंग में सास को पूरा बाहर छोड़ते हैं, इसको बोलते हैं, पाद हस्त आसन, और ये पुगर, जितनी देरा आप बाहर नीचे रहें, सास को बाहर रखें, दाय कुम्बग रखें, पुरा नमचे आने, इसको बोलते हैं, इस्टिति नंबर दस, पाद हस्त आसन, अभी हम करेंगे, चलित पाद हस्त आसन, चलित पदासन ग्यारव इस्थिति है, इसमें क्या है, इसको शलो मोसम भी करते हैं, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन इस परीकार से, इसको करेंगे यह है चलित पाद हस्तासाथ इसको ही इस परीकार सेकते हैं, इसको ठाप भाश्न भी कर सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छेव, साथ, आठ, आठ, नो, दस, जारा इस परकार से इसको लगातार करें ये था जारा चलित बद हस्त आसन अभी हम करेंगे योग, कटी निर्त आसन इसको बार्वी पोजिसन बोलते हैं योग, कटी, निर्त आसन तो योग, कटी निर्त आसन के लिए हाथ को सीधा रखना है और धाया वहें इस वरकार से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, आठ, नो, दस ये था आपका योगा जोगिक तो उमीद है कि इन पारा एक्सरसाइज को इन पारा योगिक जोगिंग को यो बाबा राम दे, सामी जी राम देव ने ये बताये हैं इनको आप करें और ये आपको कोई भी कलास कट्छा सुरू करने से पहले योगा जोगिंग करना बहुत चलूँगी है जब आप प्रार्षना कर देते हैं यानि साम्की मंत्र आप जब भी प्रार्षना करते हैं उसके बाद बोड़ी का ये सुक्ष म्याय में बहुत सकते हैं ये है योगा जोगिंग योगा जोगिंग, ओके योगिक जोगिंग तो आल दे बैस, आल गाईस एंड बेरी नाइस तो अभी मैं आपको यहां पर बताऊंगा वेरी नाइस ओके योगा रोग फुर्फिक्टन से डी आनन थैंक यू